आखो देखी नभीन कुमार सिंग आखो देखी न्यू चैनल सितामधी अभी जन अधिकार पार्टी प्रदेश्त अध्यक्स रागवेंद्र शिंकुश्वाह से खास बाचित बिहार के ज्वलन्त मुद्दा पे जैसे हमारे बिहार के सिक्षा वेवस्था, स्वास्त वेवस्था और विरोजगारी की जो इस्तिती है उस पे हम रागवेंद्र शिंकुश्वाह से कुछ जनकारी प्राप करना चाहेंगे नमस्कार, आपके आँखों देखी के सभी सुरताओं को हम बदाई देना चाहते हैं आपके माध्यम से कि आपने बिहार के कुछ सुलकते सवालों को जनता के सामने में रखने का प्रयास किया है मैं आपके इस प्रयास की सरहना करता हूँ सबugen की सबसे बड़ी कुववस्था मोले या लोकी समस्या बोले या हमारे पढ़ने वाले जो गरीब लोगों के बच्चह सिक्षा विवस्था पर आप कुछ पहाना चाह períेंए देखे बरतमान सिक्षा व्यवस्था जो सरकारी सिक्षा व्यवस्था है इस राज्य में ही नहीं बलकि पूरे देश में दोहरी सिक्षा व्यवस्था चल रही है एक ऐसी सिक्षा व्यवस्था जिसमें पैसे वाले के बच्चे पढ़ते हैं और दूसरी ऐसी सिक्षा व्यवस सिस्टम बोलते हैं या प्राइवेट इन्वर्सिटी सिस्टम बोलते हैं दूसरी ऐसी विवस्था जिसमें गड़ीव लोगों के बच्चे पढ़ते हैं उसको हम गुवर्मेंट एजुकेशन सिस्टम बोलते हैं तो पूरे हिंदुस्तान में और खास तोर पर विहार में गु दुनिया के हरेक मुलकों से लोग पूर्ची सिख्छा प्राप्ट करने के लिए दुनिया में और लोग पूरी दुनिया से यहां पढ़ने η आते वे ऐकिन आज क्या है और यहां के सरकार के उपर में एक बदनुमाद दाग है जो बिहार कभी सिक्षा के लिए और सांती के लिए पुरी दुनिया में जाना जाता था आज वही बिहार दुनिया का सबसे असिक्षित प्रांथ है और बिहार के लोग भी जो अच्छी सिक्षा चाहते हैं वो बिहार उतने बच्चों को नहीं पढ़ाते हैं अभी संजोग ऐसा है कि मैं बिहार के सुदूर अविक्सित गाओं राजकिये मद्दे विद्याले भलुआहा के प्रांगर में हम बैठे हुए आप देख सकते हैं कि यहां दो तरह के बिल्डिंग है पुरानी बिल्डिंग है जो जरजर वस्था में है सामने में भब्र बिल् अच्छा होगा सब्सक्राइब यहां तो लग रहा है कि सोचाले आप अगया अगया है यहां आए है तो यहां कि पुछ ग्रामीं बच्चे भी है यहीं लोग बताएंगे क्या है इस पूल की सब्सक्राइब है तो कमो बेस यहीं स्थिती है पूरे बिहार की स्कूल के नाम पर तो बिल्डिंग सब्जागा बन गया है लेकिन गुनवत्ता नहीं है यहां सिक्षक जो है उनके अंदर में क्वालिटी एजुकेशन के कोई तजरुबा नहीं है इनका बेतन भी बच्छा खासा हो गया पहल बिद्याले में इतना बेतन नहीं मिलता है उसके बाबजूद भी सरकारी स्कूल के जो सिख्षक है वो पढ़ाना नहीं चाहते हैं बच्छे भी आते हैं तो परने कम आते हैं वो खिच्री और मध्यान भोजन की तरफ उनका ध्यान रहता है हमें यह लगता है कि जो सरकारी विद्यालों में परने वाले वच्चे हैं, उनको इसी तरह का गुनवत्ता हीन सिक्षा मिलता रहा, तो भविस्त में एक चपरासी की मोक्री भी उनको मिलने वाली नहीं।